तो हे गाईस कैसे हैं आप लोग तो आज की यूडियो में हम बात करते हैं मैंस फीजिक में कम्पीट कर रहे हैं कुछ यह न्यूँ अमेजिंग एथलेट्स की सबसे पहले शुरुआत करते हैं आप जो जो बीन सागवार की तरफ से तो जो बीन ने इस बात जो है मुसल कॉन्टेस्ट फिलिपीटीन में जाकर मिस्टर οलमपी की कॉलिफकेशन है उसे हासिल किया तो अग Kumar बात करें जो बीन की फीजिक की तो लिटली अमेजिंग जेनेटिक्स कैसे हैं इनके पास So recent में जोव्यन ने यहाँ जो जेर्मी बुना दिया के साथ जोव्याइट ट्रेनिक करते हुए अपने एक रिसेंट में फिजीक अपडेट शेयर किया So आप इस फिजीक अपडेट में देखें कि जोव्यन और यहाँ जो जेर्मी जोवा काफी similar लग रहे हैं दोनों में जो muscle mass और muscles की quality है वो काफी amazing और एक दिन जो equal दिखाई दे रही है especially यहाँ पर जो जोबन के पास काफी अच्छा pump के साथ एक बहतरी muscles की roundness दिखाई दे रही है जो जोबन के पास काफी अच्छी muscles हैं वही काफी अच्छी proportions हैं इनकी physique के आप देखें है recent में इन्होंने जो एक और अपना physique update दिया जिसमें इन्होंने कहा था कि इन्होंने जो अपनी कार्प डेया वो शुरू कर दिया है आप देखें कि कार्प को loading करने के बाद इनकी physique का काफी अच्छे roundness को पकड़ रही है वहीं काफी similar posing लगती है मुझे जो इनकी और यहाँ जो जैरी में बुने लिए कि काफी अच्छे दोनों athletes है तो काफी amazing package को लेकर आने वाला है यह जो इस बार के Mr. Olympia में तो overall symmetry wise काफी बहतरी लिना है वही वैस कुलाइटी भी काफी अच्छी है physique की मुझे रखता है कि टोप 7 में आ सकते हैं इस बार के Mr. Olympia के लाइनप में अब देखते हैं कि इनका जो performance है वो कैसा रहता है अगर next athlete की बात करें तो है जैफरी डार्को जैफरी की अगर physique की बात करें तो काफी अच्छे जैनेटिक्स हैं एक बहतरी proportions वाली physique है इनके पास तो अगर यहां पर जैफरी की बात करें तो जैफरी इन जो है इसी साल जो है याव माटर शो को जीत कर जो है Mr. Olympia की जो qualification है उसे हासिल किया और एक दम जो है men's physique category में काफी अच्छे से fit बैठते हैं अगर आप इनकी जो है front की physique को देखोगे तो काफी अच्छे जो है balance के साथ बैठती है इनकी physique small waist है वहीं जो shoulder काफी अच्छे जो roundness को पकते हैं और overall जो front की body है काफी जो है अच्छा x frame structure निकालती है सो front की जो body है वो काफी अच्छी है यहाँ जो जैफरी टारको की वहीं बात करें अगर इनकी back की तो मुझे लगता है कि इनकी जो back है वो काफी बड़ा जो है plus point है इनकी physique का सो आपके लेजिए एक 12 जो back में काफी जो back होती है वो दिखाई देती है आपके लेजिए कि इनकी जो back में lats है उनमें काफी अच्छी तरीके से जो एक बहत है queala एक separation के साहाँ एक जो एक जोlet कुलने चाहिए वो काफी आच्छी तरीके से खुलते हैं सु जिसके कांट जो इनकी बैक की बढ़ने के कांट जो एकस पॉरेम का स्ट्रक्चिर है वहीं शोल्डर्स की बात करें तो शोल्डरS भी काफ़ी थारीकी से जो है पर्फूम करें इस बार के लाइनप में वही लास में बात करें अली बिलाल की तो अली ने इस बार चार प्रोशोज में कंपीट किया जिन में से की तीन प्रोशोज को तो इनने जीती लिया तो अगर बात करें अली की फीजिक की तो अली की जो फीजिक है वो काफी अच्छे जो एक आइडल जैनेटिक्स जो होते हैं उन्हें शो करती है फ्रंट से वहीं अगर बात करें इनकी back की तो back भी काफी अच्छी है पर लेकिन ऐसा नहीं कर सकते हैं कि इनकी जो back है वो किसी भी men's physics athlete को बीट कर सकती है पर लेकिन अगर बात करें इनकी front की body की तो front की body में जो x frame का structure है वो काफी अच्छा लगता है वहीं इनका जो सबसे बड़ा और main जो plus point है वो है इनका mid section इनका mid section है मुझे लगता है काफी अच्छी जो एक sharpness को लेकर आता है वहीं जो काफी अच्छी जो deep detailing को पकड़ता है वहीं इनकी जो external obliques हैं वो काफी अच्छी जो एक impact दयार करती है इनकी mid section पर जो जितके करण जो इनका mid section है वो और भी जो निकर कर दिखाई देता है जो जिसके करण जो इनकी front की body का impact है वो काफी amazing दिखाई देता है overall काफी अच्छे जो है एक बैटरिन प्रोपोशन्स वाली physique को handle करते हैं वहीं बात करें अगर back की तो back काफी अच्छी है इनकी पर लेकिन जो इनकी back है वो back की करने इस बार के mr. olympia के lineup में जो है न्यू कंपीट कर रहे थे यहाँ जो मिस्ट्र ओलंपय के lineup में जो मैंने सूचा क्यों ने जो है इनकी पर लेकिया जाए तो भी देखते हैं कि इस बार के mr. olympia में जो इनकी performance है वो कैसे रहती है और गैस अगर आप ऐसी बोडी विल्लिंग से लिटी इंट्रस्टिंग अपडेट्स और वीडियोस देखना चाते हैं तो चैनल को जो हैं सब्सक्राइब कर लें थैंक्स फोर वोचिंग